हेलो दोस्तों, Cooking with Romali में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आप देख सकते हैं कि गर्मियाँ चरम पर है तो यहाँ मैं गर्मी से रिलेटेड कुछ रेसिपीज़ आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। जहाँ मैंने कुछ सिंपल ड्रिंक्स शेयर किया था, अब यहाँ मैं मिल्क शेक शेयर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे यहाँ मैंने MANGO MILKSHAKE बनाया है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे MANGO PULP ले ली हूँ मैं, एक मैंगो का मैंने पल्प अच्छे से निकाल लिया है और यहाँ मैं चिल्ड फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इस मिक्सर ग्राइंडर में मैंने शुगर को अच्छे से पीसा था तो उसका किनारे किनारे लगा है, तो आप इसे इग्नोर करिएगा। और यहाँ मैं दो टेबल स्पून SUGAR POWDER डाल रही हूँ और इसे अच्छे से पीसने के बाद ये देखिए हमारा पहला मिल्क शेक लगभग बन के तैयार है और इसे मैं डेकोरेट कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे ग्लास में अच्छे से इसे डाल दिया है। आप इसे गेस्ट को झटपट बना के दे सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही DELICIOUS होता है पीने में और बहुत ही कॉमन है इसे बनाना और इजी भी है। और यहाँ मैं MANGO PULP, MANGO PULP के साथ इसे अच्छे से डेकोरेट कर रही हूँ। तो अब हम चलते हैं हमारे दूसरे मिल्क शेक पे, वो है BANANA MILKSHAKE। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो BANANA ले लिया है और उसे भी अच्छे से क्लीन करके कट करके इसे भी मैंने मिक्सर ग्राइंडर में डाल दी हूँ। और यहाँ मैंने फुल क्रीम दूध ली हूँ मैं, चिल्ड दूध, उसे मैं डाल रही हूँ। और यहाँ मैंने डेट का भी इस्तेमाल किया है, पिन खजूर। आप इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, आपके ऊपर है। और यहाँ मैं दो टेबल स्पून हनी डाल रही हूँ। ये सब आप स्किप मत करिएगा, इससे हमारा ये BANANA MILKSHAKE का टेस्ट और इन्हांस होगा। तो आप इसे स्किप मत करिएगा, हनी ज़रूर डालिएगा, डेट्स ज़रूर डालिएगा और भी हेल्दी बन जाएगा ये BANANA MILKSHAKE। ये प्रोटीन से भरपूर ये मिल्क शेक है, तो आप इसे जिम जाने के बाद भी पी सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है पीने में भी और easy to make भी है, DELICIOUS भी है। आप इसे गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं। और यहाँ मैं आइस क्यूब डाल रही हूँ। ये गर्मियों में पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और यहाँ पे मैं अच्छे से BANANA को छोटे-छोटे कट करके डेकोरेशन में इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। और अखरोट को भी मैंने अच्छे से कट कर लिया था, चॉप कर लिया था, उसे भी डेकोरेट में इस्तेमाल करके मैं हमारा ये दूसरा मिल्क शेक भी बन के रेडी है। अब चलते हैं तीसरे मिल्क शेक पे, जो बच्चों को तो खास के पसंद आता है, और वो है OREO MILKSHAKE। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्वांटिटी के हिसाब से मैंने यहाँ चार ही ओरियो लिया है, क्योंकि मुझे एक ही ग्लास बनाना था। और इसमें मैं SUGAR POWDER डाल रही हूँ, CHILLED MILK डाल रही हूँ ये तो बच्चों को और हमारे एडल्ट्स को तो बहुत ही पसंद आता है। तो आप इसे घर पे भी बना सकते हैं, जो बाहर में ज़्यादा दाम में मिलते हैं, आप इसे घर पे ईज़िली बना सकते हैं। और यहाँ मैं आइस क्यूब डाल रही हूँ और चोकोबार आइसक्रीम भी मैंने इस पर डाला है, जिससे हमारा टेस्ट और क्रीमी और बहुत ही DELICIOUS होगा। और ये देखिए हमारा ये creamy creamy Oreo milkshake बन के तैयार है, झागदार। आप देख सकते हैं इसका लुक वाइज कितना प्रीटी आया है। इसमें मैंने हर्शी चॉकलेट सिरप से ग्लास को भी डेकोरेट कर दिया था, जिससे कि ये एकदम मार्केट की तरह ही लग रहा है देखने में। और ये मैं किटकैट के साथ और ओरियो बिस्किट के साथ इसे डेकोरेट कर रही हूँ। आप इसमें चॉकलेट भी डाल सकते हैं इस मिल्क शेक में। और ये देखिए हमारा OREO MILKSHAKE भी बन के रेडी है। तो ये हमारा तीन तरह का मिल्क शेक बन के तैयार है, आप देख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, ठंडी ठंडी गर्मियों में राहत पहुंचाने वाली ये milk shake, healthy and delicious, जो कि सस्ते में हमारे घर पे भी बन के रेडी हो सकती हैं और गेस्ट भी आपसे इम्प्रेस हो जाएंगे। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे वीडियोस सारे आप लोग देखिए, मेरे समर वीडियोस भी देखिएगा। Thank you so much.